जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, जिन बच्चों ने CITS का एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया था और रिजल्ट आने के बाद रिजल्ट देख लिया है बच्चों ने, उसके बाद बहुत सारे बच्चों को ये डाउट है कि हमारे इतने नंबर हैं तो हमारा एडमिशन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, और cits में काउंसलिंग किस तरीके से होती है। cits की काउंसलिंग के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से आपकी काउंसलिंग होती है, और पिछले साल जो काउंसलिंग का प्रोसेस था वो हम आपको दिखाएंगे और बताएंगे भी किस तरीके से हुई थी। उसके अलावा cits में कितने मार्क्स पे आपका एडमिशन हो जाएगा, इस चीज़ के बारे में हम कितने नंबर पे आप एडमिशन ले सकते हैं हम डिस्कस करेंगे। और आपका एडमिशन होने में जो आपके मार्क्स होते हैं वो कैटेगरी वाइज किस किस nsti में कितने कितने मार्क्स पे आपका एडमिशन हुआ है, इन दो टॉपिक पे हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले कौन सा टॉपिक पे डिस्कस करेंगे, cits counselling के बारे में कि आपका काउंसलिंग का प्रोसेस क्या रहता है पूरा, और उसके अलावा हम cits में कितने मार्क्स पे आपकी कट ऑफ जाती है, इन चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये जो आपका जो काउंसलिंग का प्रोसेस है वो प्रीवियस ईयर का होगा पूरा प्रोसेस कि इस, इस तरीके से आपकी काउंसलिंग हुई थी और उसी के अकॉर्डिंग आपकी इस साल भी आपकी काउंसलिंग होने वाली है। तो वीडियो को हम शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को like ज़रूर कर दें और चैनल को subscribe ज़रूर कर लें। चैनल को subscribe कर लें दोस्तों और अपने दोस्तों में शेयर कर दें ताकि आपके आ, सारे डाउट क्लियर हो सकें। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये आपका cits का काउंसलिंग प्रोसेस है, किस तरीके से आपकी 2021 में आपकी काउंसलिंग हुई थी उसके बारे में। तो आपकी जो काउंसलिंग है थ्री फेज में होती है, फर्स्ट फेज, सेकंड फेज और थर्ड फेज। जैसे कि आप यहाँ पे फर्स्ट फेज देख रहे हैं और उसके अलावा नीचे आपका सेकंड फेज होगा, फिर थर्ड फेज होगा, फिर आपका स्पॉट एडमिशन होता है। तो हम इन सब चीज़ों के बारे में बताएंगे। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना होता है, जो 2021 में किन बच्चों ने किया था, जो प्रोसेस फॉलो किया था हम उसको बता रहे हैं। तो आपको डेट में मैटर नहीं करती क्योंकि आपको 2022 की न्यू डेट अब मिलेगी, किस किस डेट में क्या-क्या होने वाला है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होता है, आपको इंस्टीट्यूट सिलेक्ट करने होते हैं। जब आपका इंस्टीट्यूट सिलेक्ट करने का टाइम आएगा हम आपको बताएंगे किस तरीके से आपको इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट सिलेक्ट करना है और अपनी जो काउंसलिंग फ़ी है वो आपको पे करनी है। जो आपकी काउंसलिंग फ़ी एक हज़ार रुपये होती है आपकी, जो आपके एडमिशन में ऐड हो जाती है। अगर आप कहीं पे किसी nsti में आप या प्राइवेट ITI में आप एडमिशन लेते हैं तब उसकी वो एक हज़ार रुपये आपकी फ़ीस में ऐड हो जाते हैं, ये जो काउंसलिंग फ़ी कटती है। तो आपको सबसे पहले काउंसलिंग फ़ी कटेगी, उसके बाद में फर्स्ट राउंड कोई जो सीट अलॉटमेंट होगा, ठीक है, फर्स्ट काउंसलिंग का सीट अलॉटमेंट होगा जिसमें आपको आ, सीट अलॉटमेंट होगा, एक रिसिप्ट मिलेगी। रिसिप्ट मिलने के बाद में आपको क्या करना है, जो आपकी नियरेस्ट nsti होगी, जो आप जिस जिस भी nsti जो आपके करीबी होगी, तो उसमें आपको जाना है अपने डॉक्यूमेंट्स लेके। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या जाना है, तो ये आपकी जो काउंसलिंग, आप इसमें जो आपकी काउंसलिंग फ़ी कटाएंगे इसकी रिसिप्ट होगी आपके पास, ये आपको लेके जाना है। उसके अलावा आपका जो कौन कॉलेज अलॉट हुआ होगा उसकी रिसिप्ट आपको वेबसाइट से मिलेगी, वो आपको लेके जाना है। बाकी हाई स्कूल की मार्कशीट और उसके अलावा आपकी अगर आपने इंटर की मार्कशीट लगाई है तब आप इंटर की मार्कशीट और आपका कास्ट सर्टिफिकेट और उसके अलावा आपका ITI की सर्टिफिकेट और मार्कशीट, और इसके अलावा आपसे किसी किसी में आपका मेडिकल या टीसी वगैरह माँगता है तो वो आपको कॉलेज के नंबर पे कॉल करके, जैसे कि आपका नियरेस्ट NSTI कौन सा है, तो मान लो आपका नियरेस्ट NSTI NSTI women और नोएडा है, तो आपको NSTI women की जाके उस, उसके नंबर पे कॉल करके आपको पूछ लेना है कि आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने हैं। उसके बाद आपको नियरेस्ट NSTI में जाना है, उसके अलावा आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन कराना है वहाँ पे जाके, फिर आपका प्रोविजनल एडमिशन हो जाएगा। अगर आपका प्रोविजनल एडमिशन हो जाता है फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको इंतज़ार करना है फाइनल डेट का। कब आपकी फाइनल डेट आएगी, आपको जब आपको कॉलेज जाके अपना एडमिशन फाइनल करना है और वहीं से पढ़ाई स्टार्ट हो जाती है आपकी, ठीक है। उसके अलावा अगर जैसे मान लो कि आपके पास आपने प्रोविजनल एडमिशन ले लिया तो उसके बाद में आपको एक मिलता है ट्रांसफ़र राउंड का मौका, यानी कि आपने पहले कॉलेज में ट्रांसफ़र ले लिया, उसके अलावा अगर आपको वो कॉलेज पसंद नहीं आता है या आप दूसरा कॉलेज चेंज करना चाहते हैं तब आपके पास एक ट्रांसफ़र राउंड का मौका मिलता है। अगर अगर आप ट्रांसफ़र करते हैं तो आपको दूसरा कॉलेज, अगर आप उस मेरिट में आते हैं तब आपको अगले दिन आपको उसकी कंफर्मेशन मिल जाती है, ठीक है, कि आपका ट्रांसफ़र हो गया है। तो उसके अलावा उसके बाद आपको कहीं नहीं जाना होता है। उसके बाद आपका आता है सेकेंड फेज़, ठीक है। जो जो सीटें बच जाती हैं, जो बच्चे या छोड़ देते हैं या बच जाती हैं, तब आपको क्या करना होता है, फिर सेकेंड फेज़ के लिए आपको कॉलेज सेलेक्ट करना होते हैं। जो भी आ, जो भी जिन भी जिन सीटों में कॉलेज, जिन जिन कॉलेज में सीट अवेलेबल होंगी वहाँ आपको वो कॉलेज सिलेक्ट करने हैं। अगर आपने फर्स्ट फेज में फीस पेमेंट नहीं की है, किसी वजह से फर्स्ट फेज आपका काउंसलिंग का छूट गया है, तब आप सेकेंड फेज में फीस पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपने पहले से पे कर दिए तो सेकंड फेज में आपकी कोई फीस नहीं जाएगी। फिर उसके बाद सेम इसी की तरह होगा, आपको कॉलेज अलॉट होगा। कॉलेज अलॉट होने के बाद में आपको नियरेस्ट NSTI में जाके अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने होंगे, आपका प्रोविजनल एडमिशन हो जाएगा। उसके अलावा अगर आपको मनपसंद कॉलेज ना मिलता है तो फिर आपको ट्रांसफ़र राउंड का मौका मिलता है। उसके अलावा अगर हम थर्ड फेज की बात करें, थर्ड फेज में भी सेम प्रोसेस होता है, ठीक है। आ, जो कॉलेज, जो जिन कॉलेजों में सीट अवेलेबल होती हैं उन कॉलेज में आपको जाना होता है, जा सॉरी जाना नहीं होता, उन कॉलेजों को सिलेक्ट करना होता है। सिलेक्ट करने के बाद में आप अगर आपने फर्स्ट फेज और सेकंड फेज में, फर्स्ट फेज और सेकंड फेज में आपने अगर फीस फी नहीं नहीं की है या आपकी किसी वजह से छूट गए हैं, तब आप सेकेंड थर्ड फेज में अपनी फ़ी पे करेंगे और आ, आ, अपना जो भी है फ़ी पेमेंट करने के बाद में आप कॉलेज को सिलेक्ट कर लेंगे। कॉलेज सेलेक्ट करने के बाद में आपको फिर कॉलेज अलॉट होंगे। अगर आप मेरिट में आते हैं तब आपको कॉलेज मिल जाएगा। उसके बाद अगर आपको कॉलेज मिल जाता है तो नियरेस्ट NSTI में फिर जाएंगे आप और अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे। अगर आपका मनपसंद कॉलेज नहीं मिलता फिर आपको ट्रांसफ़र राउंड मिलता है, ठीक है। तो ट्रांसफ़र राउंड में आप अपने मनपसंद कॉलेज में ट्रांसफ़र राउंड का तरीका ये होता है जैसे कि आपको पाँच चॉइस मिलेंगी कॉलेज सेलेक्ट करने की। मान लो एक, दो, तीन और चार और पाँच, इस तरीके से आपको पाँच चॉइस मिलेंगी। अगर आपको पहले चॉइस में आपने मुंबई भरा, सेकंड में आपने चेन्नई भरा, इस तरीके से थर्ड में आपने कोलकाता भरा, ठीक है, ये एन एस टी I की बात कर रहे हैं। ये फोर्थ में आपने देहरादून भरा, इस तरीके से आपने भरा। मान लो आपको कोलकाता एडमिशन आपका फर्स्ट जो आपका कॉलेज सेलेक्ट किए थे इसमें आपको कोलकाता अलॉट हुआ। अब आपने कोलकाता प्रोविजनल एडमिशन ले लिया कि आज चलो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद अब जब ट्रांसफ़र राउंड का मौका आएगा तब आपको सीट दिखेंगी आपकी डिस्प्ले पे। जब अपनी आप ईमेल और मोबाइल नंबर डालकर खोलेंगे तब आपको सीट अवेलेबल होंगी, जो कि हम अपने चैनल पे वीडियो के माध्यम से भी आपको जानकारी देते रहेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें ताकि आपको नोटिफिकेशन आती रहे। तो कोलकाता के बाद में तो आप इन दो कॉलेजों के लिए ट्रांसफ़र कर सकते हैं, नीचे के कॉलेजों के लिए आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। ये ऊपर के जो कॉलेज हैं जैसे कि चेन्नई और मुंबई, तो आप यहाँ से ऊपर के लिए ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आप इसमें सीट अवेलेबल होंगी तब आप यहाँ पे सीट अवेलेबल होने पे तो आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं, उसके अलावा नीचे के लिए नहीं कर सकते। आ, उसके बाद आपका आता है स्पोर्ट एडमिशन। स्पोर्ट एडमिशन में जनरली आपको क्या करना होता है, आ, आपसे एक अप्लाई करना होता है बस। अगर आपने फ़ी पेमेंट की हुई है तो आपको अप्लाई करना होता है और मेरिट लिस्ट बनती है जिसमें आपको उसके हिसाब से आपको सीट अलॉट कर दी जाती है। सीट अलॉट करने के बाद में सेम प्रोसेस अपनाया जाता है, ठीक है। तो ये आपका हो, होता है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे इन्होंने 15 दिसंबर की जो आपका कंसाइनमेंट ऑफ सेशन 2021-22, तो 15 अगस्त की डेट दी हुई थी इन्होंने जो आपका एडमिशन फाइनल एडमिशन के लिए, जो आपको सामान वगैरह अपना जो भी कॉलेज अलॉट है उसमें आपका प्रोविजनल एडमिशन है जिस भी कॉलेज में आपको वहाँ जाना है और आपको पढ़ाई स्टार्ट करनी थी 15 दिसंबर से। तो ये पूरा प्रोसेस होता है आपका काउंसलिंग का। तो इस बार मे भी हो सकता है थोड़ा बहुत चेंज हो, लेकिन प्रोसेस सेम रहता है क्योंकि 2020 में भी यही सेम प्रोसेस था और थोड़ा बहुत चेंज ही था, और 2021 का ये प्रोसेस जैसा कि आपने अभी देखा है। अब 2022 का प्रोसेस में तो हो सकता है थोड़ा बहुत चेंज आए, लेकिन डेट वगैरह तो ऑब्वियसली चेंज होगी। उसके अलावा काउंसलिंग प्रोसेस और ये सारा फ़ी पेमेंट में हो सकता है इंक्रीजमेंट या डिक्रीज हो, ये हो सकता है। बाकी आपको जब इसकी काउंसलिंग का शेड्यूल वेबसाइट पर अपडेट हो जाएगा, हम वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी दे देंगे। अब हम बात करते हैं इसके बाद कि आपकी कट ऑफ कितनी जाती है। तो कट ऑफ तो अब हम देखेंगे इसमें जो आपके CITS में जिन बच्चों की कट ऑफ के बारे में, तो कट ऑफ देखिए CITS counselling second phase seat allotment. तो जिन बच्चों ने सेकंड फेज के लिए कॉलेज अलॉट किए थे उन्हें कितने कितने नंबर पे आपका कॉलेज अलॉट हो गया था। तो फर्स्ट, फर्स्ट फेज की ये नहीं है पीडीएफ, ये सेकंड फेज की है। उसके बाद थर्ड फेज भी आएगा जिसमें आपकी मेरिट कम जाएगी। तो आपको केवल एक ओवरव्यू के लिए हम ये आपको दिखा रहे हैं, 2021 का है, ठीक है, ये 2021 का है। यहाँ पे आपको ये कंफर्म कर दें, जैसे कि आपकी अगर मान लो ट्रेड कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है, तब आप यहाँ पे देखेंगे मुंबई, बेंगलुरु और मुंबई और ये, और उसके अलावा इंदौर, मुंबई, बेंगलुरु, देहरादून, ये जिन जिन कॉलेजों में ये वाली सीट अवेलेबल है, तो सॉरी ये ट्रेड अवेलेबल है, उन उन कॉलेज की कट ऑफ। जैसे कि आप यहाँ पे मार्क्स देख रहे हैं, चौंसठ, साठ, बयालीस नंबर वालों का भी हुआ है, फीमेल कैंडिडेट का, एससी का, उन थर्टी नाइन, थर्टी सेवन और थर्टी वन नंबर वाले का भी एडमिशन हुआ है यहाँ पे देखेंगे बेंगलुरु में, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी ये कट ऑफ है। उसके अलावा हम बात करें अगर, अ, दूसरी ट्रेडों की, मान लो इलेक्ट्रीशियन है, इलेक्ट्रीशियन में देखिए ये आपकी इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में हम बात करें तो second, uh, seat first, uh, first counselling में ही आपकी सारी फुल हो जाती है, लेकिन आपको सीट लास्ट तक कॉलेजों में अवेलेबल मिलेंगी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे छोड़ देते हैं और कुछ ऐप प्रोविजनल एडमिशन ले लेते हैं, उसके बाद कॉलेज अटेंड नहीं करते हैं, ऐसा भी होता है। तो आपको मिल जाएगी। और इसमें देखिए आपका 49 और 28 नंबर वाले का भी एडमिशन हुआ है, फीमेल एससी जनरल कैटेगरी से, ठीक है। अब लेकिन ये हैंडीकैप्ड वाले बच्चे का हुआ है। उसके उसके अलावा यहाँ पे आप देखेंगे 42, तो 43 और 40, 32, इस तरीके से आपके ओबीसी और इस तरीके से आपके, यानी कि जनरली आप मान के चलिए आपका अगर आपके 40 प्लस में नंबर है और आपको NSTI college available हो जाएगा। लेकिन फर्स्ट फेज में नहीं होगा, सेकंड फेज में अगर मान लो नहीं हुआ किसी वजह से तो थर्ड फेज में, नहीं तो आपका फोर्थ फेज जो स्पोर्ट एडमिशन है उसमें आपका एडमिशन 100% हो जाएगा। तो ये आपका ये पूरा आप यहाँ पे इस पीडीएफ में देख सकते हैं, ये आपका टर्नर का है और आपका यहाँ पे एग्रीकल्चर ड्राफ्टमैन का है, कारपेंटर का है, इस तरीके से आपके। और यहाँ पे अलग-अलग कॉलेज हैं, यहाँ पे आप फीमेल कैंडिडेट हैं, मेल हैं, यहाँ पे जनरल और हैं। आप इस तरीके से देखिए जनरल वाले कैंडिडेट का कितने मुंबई में अगर आप ड्राफ्टमैन की बात करें यहाँ पे तो इकतालीस, थर्टी सिक्स, और अगर हम कारपेंटर की बात करें तो चालीस, बयालीस, चालीस, बयालीस, अड़तीस, पैंतीस, तैंतीस, ऐसे आपके एडमिशन हुए हैं। तो इस तरीके से आपका हो जाता है, ईजिली एडमिशन हो जाता है। अगर आप फोर्टी, फोर्टी प्लस में आपके मार्क्स हैं तो आप निश्चिंत रहिए, आपका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा। और अगर आप ये पीडीएफ पूरी ध्यान से देखना चाहते हैं तो हमारे कमेंट बॉक्स में, आ, telegram का लिंक है, आप वहाँ से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इस पीडीएफ को आपको मिल जाएगी, पीडीएफ आप देख सकते हैं, लेकिन इसकी आपको ज़रूरत नहीं है देखने की। सिंपली आप मान के चलिए अगर आप कोई सी भी कैटेगरी से हैं, आप फोर्टी प्लस आपके मार्क्स हैं, तब आपको ईजिली NSTI college मिल जाएगा, ठीक है। NSTI college मिल जाएगा क्योंकि इसमें कई फेज़ होते हैं जिसमें आपको एडमिशन मिलता है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे छोड़ते हैं, बहुत सारे बच्चे एडमिशन लेने के बाद भी छोड़ देते हैं, तो ये रहता है। कोई बच्चे दूर के वजह से नहीं जा पाते, तो इस तरीके से नहीं जा पाते। और दोस्तों एक इन्फॉर्मेशन और है आपके लिए, अगर आप सभी कॉलेजों की जैसे NSTI Chennai है, हैदराबाद है और इस तरीके से इंदौर है, देहरादून है, इन कॉलेजों की अगर आपने वीडियो चाहिए कि कौन कौन सी कौन फैसिलिटी किस किस कॉलेज में मिलती है, तो डिस्क्रिप्शन में पूरी प्लेलिस्ट का लिंक है, आप वहाँ से देख सकते हैं। हमने बहुत सारे कॉलेजों की जितनी भी NSTI है, मैक्सिमम NSTI की डिटेल पूरी आपको वहाँ पे दी हुई है। तो हम इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और जो भी डाउट हैं आपके CITS admission से रिलेटेड कमेंट बॉक्स में ज़रूर करना, ठीक है। कमेंट बॉक्स में करना, उसके रिलेटेड हम अगले आप वीडियो में आपको पूरी जानकारी दे देंगे। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को like ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर दबा लेना, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।